क्योंकि डेयरी फार्मिंग में जब तक कॉस्ट कटिंग नहीं करेंगे किसान लाभ में नहीं जाएगा।
जी जी।
पिलाने से एक और प्रॉफिट है कि जैसे प्रतिदिन 700 से 800 ग्राम प्रतिदिन की ग्रोथ आती है।
जी।
पैंतालीस रुपये वाला दूध पिला रहा है तो पैंतालीस गुणे चालीस कर लीजिए, आज गाय बच्चा देगी।
जी। जी।
तो कोशिश करिए शुरुआत का जो छः घंटा है उसमें दस प्रतिशत, दस से बारह प्रतिशत बॉडी वेट के हिसाब से पूरे दिन भर में भारत पंजाब हरियाणा को एग्जांपल लेके चलता है।
जी। जी जी।
लेकिन बहुत सारी चीज़ें अभी भी हैं जो हमारे दाना खाने से क्या होता है, उनका रूमन का विकास होता है। अ, बछिया है वो कम से कम सौ किलो की हो जानी चाहिए।
इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक फार्म पर जो है बछिया बिना दूध का जो है कैसे हम तैयार कर सकते हैं, कैसे अपने बच्चियों का ग्रोथ हम बढ़ा सकते हैं, किस तरह उनका रख रखाव करना चाहिए, सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में जानकारी लेंगे। नॉर्थ ईस्ट के जो सेल्स मैनेजर हैं सर विजय कु- कुमार विश्वकर्मा सर से हम जानकारी लेंगे। उसके पहले मैं कहूंगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की नई नई जानकारी आपको इस चैनल पर। सर सबसे पहले आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप अपना एक छोटा सा परिचय हमारे दर्शकों को दे दीजिए।
जी नमस्कार, अ, मेरा नाम विजय कुमार विश्वकर्मा है और मैं नॉर्थ इंडिया में अ, सर्वल कंपनी का मैनेजर हूँ।
जी जी।
और सर्वल फ्रांस की कंपनी है, अ, लगभग पचास साठ साल से काम कर रही है।
जी जी। जी।
वो सिर्फ और सिर्फ जो छोटे युवा जानवर होते हैं, जैसे कि अ, डेयरी सेक्टर में जो काफ जिसको बोलते हैं और भैंस के बच्चे, पिग फार्मिंग होता है उनके पिगलेट्स के बच्चे के लिए, गोट फार्मिंग जैसे आप देखे होंगे बकरियों के बच्चे, उनके लिए मिल्क रिप्लेसर बनाती है, फीड सप्लीमेंट बनाती है।
जी जी। जी जी। जी, जी।
जैसे मैं आया हुआ हूँ तो हमारे पशुपालक हैं वो मिल्क रिप्लेसर यूज करते हैं।
जी, जी जी।
ये हमारा सर्वल का मिल्क रिप्लेसर आता है पच्चीस किलो का बैग, कैल्वी मिल्क नाम से प्रोडक्ट है, नीले रंग का बैग होता है और इसमें बीस परसेंट एस एम पी है, Twenty percent skim milk powder है जो कि काफ़ी इनके पाचन में काफ़ी हेल्पफुल होता है।
जी जी। जी, जी। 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 जी जी।
इसमें केजीन प्रोटीन पाया जाता है, तो इससे ब- बच्चे स्वस्थ भी रहते हैं, ग्रोथ भी अच्छी आती है और किसान को फ़ायदा होता है कि जैसे मान लीजिए ये बत्तीस से तैंतीस रुपया लीटर दूध बना के बढ़ रहा है, तो अगर किसी का दूध चालीस रुपया बिक रहा है, पचास रुपया, या बहुत सारे आजकल आप देखे होंगे किसान अ, बोतल, शीशे के बोतल में दूध अ, ट्राई पैक, टेट्रा पैक ऐसे करके अ, मार्केट में सेल कर रहे हैं।
जी। जी। जी जी। जी, जी। जी।
तो समझिए अगर पचास रुपया कोई बेच रहा है तो अट्ठारह रुपया बचत उनका हो जाता है प्रति लीटर।
जी, जी।
तो ये भी एक किसान का प्रॉफिट है कॉस्ट कटिंग करके, क्योंकि डेयरी फार्मिंग में जब तक कॉस्ट कटिंग नहीं करेंगे किसान लाभ में नहीं जाएगा।
जी जी।
इसको पिलाने से आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि हम माँ का दूध नहीं दे रहे हैं, क्योंकि हम इंडिया में जो डेयरी फार्म है वहाँ से दूध इकट्ठा होता है, ये वहीं का एस एम पी उसी के दूध से ये बना हुआ है।
जी, जी। जी। जी।
तो ये दूध ही है, माँ का दूध है। अगर कोई भी इसमें हेजिटेट ना करे कि ये हम माँ का दूध नहीं है, ये हमें इसे ना पिलाएं। एक और प्रॉफिट है कि जैसे प्रतिदिन सात सौ से आठ सौ ग्राम प्रतिदिन की ग्रोथ आती है।
जी, जी।
जैसे पैंतालीस रुपये लीटर कोई दूध बेच रहा है तो ये बत्तीस तैंतीस रुपये पड़ा तो दस पंद्रह दस बारह रुपये का प्रति लीटर फ़ायदा हो रहा है।
जी।
अगर किसी के पास दस बच्चे हैं, दस बच्चों में वो दिन भर चार लीटर दूध दे रहा है, तो अगर वो पैंतालीस रुपये वाला दूध पिला रहा है तो पैंतालीस गुणे चालीस कर लीजिए, वो महंगा पड़ा, ये बत्तीस रुपया लीटर पड़ रहा है।
जी, जी, जी। जी। जी जी। जी। जी।
तो इसको पिलाने से किसान को अपना खुद का फायदा हो रहा है, पैसा बच रहा है। दूसरा चीज़ है इसमें मिनरल, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल और जैसे कि टॉक्सिन बाइंडर, ये सारी चीज़ें इसमें मिलाई गई हैं ताकि पशु का स्वास्थ्य अच्छा रहे।
जी।
मैं थोड़ा सा किसान को बताना चाहूँगा कि वो bacchiya kaise taiyar कर सकते हैं जैसे मान लीजिए आपके यहाँ आज गाय बच्चा दी तो कोशिश करिए शुरुआत का जो छः घंटा है उसमें आप खीस अच्छे से उसको पिलाएं, क्योंकि जो आंत होती है, इंटेस्टाइन होती है बच्चे की, वो शुरुआत का जो छः घंटा है उसमें खूब अच्छे से खीस को एब्जॉर्ब कर पाता है, सोख पाता है।
जी जी। जी, जी जी।
अगर आप थोड़ा भी उसमें विलम्ब करेंगे तो काफ को वो रिजल्ट नहीं मिलेगा खीस का।
जी
तो वो बहुत अच्छी चीज़ है। शुरुआत के छः घंटे में आप खीस ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश करें और चार दिन तक खीस अच्छे मात्रा में पिलाएं, क्योंकि चार दिन तक खीस अच्छा रहता है गाय का। उसके बाद से अगर आप दूध पिलाते हैं या मिल्क रिप्लेसर, जैसे मैं मिल्क रिप्लेसर की बात करूं या दूध की बात करूं, तो आप दस प्रतिशत, दस से बारह प्रतिशत बॉडी वेट के हिसाब से पूरे दिन भर में उसको दूध दीजिए।
जी
जैसे अगर आप दूध दे रहे हैं या मिल्क रिप्लेसर दे रहे हैं, तो अगर आपका काफ चालीस किलो का है तो उसका दस परसेंट चार किलो हुआ, तो दो लीटर सुबह दो लीटर शाम आप उसको दूध दीजिए।
जी
फिर उसको एक हफ्ते बाद वजन कीजिए, उसका वेट अगर पैंतालीस किलो हो गया तो उसका दस प्रतिशत आप दीजिए दो भागों में, सुबह शाम। और कोशिश करिए सातवें दिन से, जो कि देखिए पंजाब हरियाणा हम लोग एग्जाम्पल लेके चलते हैं हमेशा, पूरा इंडिया पूरा भारत पंजाब हरियाणा को एग्जाम्पल लेके चलता है।
जी जी।
लेकिन बहुत सारी चीज़ें अभी भी हैं जो हमारे यूपी, बिहार, झारखंड और भी स्टेटों में बात अभी लोग समझ नहीं पाए हैं, उसको हमें एक अच्छे मैसेज देने की ज़रूरत है किसान को।
जी जी।
जैसे कि दूध आप देते हैं ठीक है, लेकिन कोशिश करिए सातवें दिन से या छठवें दिन से भी आप दाना उसको जो काफ स्टार्टर होता है वो दीजिए। उससे क्या होगा, उसके रूमन का विकास होगा।
जी।
वो शुरुआत में तो बच्चे खाते नहीं हैं, सौ ग्राम आप उनके सामने रखेंगे, पानी रखेंगे, तो उससे क्या होगा, उनके वो खेलेंगे पहले तो, लेकिन जब चार पाँच दिन बीत जाता है तो वो बच्चे थोड़ा बहुत दाना खाने लगते हैं। तो दाना खाने से क्या होता है, उनका रूमन का विकास होता है। तो जो एक किसान का अपना टारगेट होना चाहिए, अगर वो बछिया अच्छा डेयरी फार्मिंग कर रहा है, bacchiya kaise पालें, तो तीन महीने में उनका जो बछिया है वो कम से कम सौ किलो की हो जानी चाहिए।
जी।
वो ऐसे ही होगी जैसे मैंने आपको बताया कि पहला चीज़ आपको देखना है कि उसके सामने पानी, साफ पानी और काफ स्टार्टर छठवें सातवें दिन से रखना शुरू कर दीजिए और दूध दस प्रतिशत बॉडी वेट के हिसाब से देना शुरू करिए।
जी
आप चार से सात दिन तक, आप दो महीने तक दूध उसको बढ़ाइए, फिर धीरे धीरे कम करते जाइए। क्यों? क्योंकि काफ स्टार्टर जब आप देंगे तो काफ स्टार्टर का वो जो कंजम्पशन है, खाने का जो उसका अमाउंट है वो बढ़ता जाएगा।
जी।
तो काफ स्टार्टर जैसे जैसे बढ़ेगा दूध आपको सत्तर से नब्बे दिन के बीच में कम कर देना है, तो तीन महीने बाद वो दूध छूट जाएगा।
जी। जी। तो कितने महीने तक देना है सर, दो महीना या तीन महीना?
सर इसको देखिए, बहुत सारे किसान पचहत्तर दिन तक देते हैं, बहुत सारे किसान नब्बे दिन तक देते हैं।
जी जी।
तो वैसे तो कोशिश करिए तीन महीने तक दीजिए, लेकिन जब आप इस लेवल पे पहुंच जाएं कि पचहत्तर दिन में आप वेट अच्छा बढ़ा ले रहे हैं, वो वैसे ही बढ़ेगा कि काफ स्टार्टर समय पे देंगे जब आप, तो पचहत्तर दिन में आप बंद कर सकते हैं, तो वो आपका कॉस्ट कटिंग हो जाएगा।
जी जी। जी। जी जी। तो कैसे इसको तैयार किया जाएगा सर?
सर देखिए, जैसे ये पच्चीस किलो का बैग है, तो जैसे मान लीजिए आपको एक लीटर दूध बनाना है, तो एक सौ चालीस ग्राम पाउडर, साफ पानी लेना है एक किलो, एक लीटर, एक हज़ार एम एल।
जी। जी। हम्म। हम्म।
पानी का तापमान पचास डिग्री होना चाहिए, खौलते पानी में नहीं डालना है, पचास से पचपन के बीच में ही होना चाहिए।
जी। जी। जी।
इसलिए नहीं डालना है क्योंकि इसमें एक प्रोटीन है केजीन नाम का, बहुत खौलते हुए पानी में लोग डाल देते हैं तो वो मर जाएगा, उसका फिर वो फ़ायदा नहीं करेगा।
जी जी। जी जी। जी।
तो गर्म पानी लेना है पचास से पचपन, एक लीटर, उसमें एक सौ चालीस ग्राम पाउडर डालिए, दो मिनट में ये मिक्स हो जाता है और गांठ नहीं बनता है, इसमें जो पाउडर है वो बैठता नहीं है, अच्छे से दूध की तरह मिक्स हो जाएगा।
जी। जी जी।
फिर अड़तीस चालीस डिग्री पे आप बोतल में भरिए और पिलाइए।
जी।
और एक और संदेश देना चाहूँगा, हर किसान को दूध जो पिलाना चाहिए बोतल में पिलाए, उससे उसको पता लगता है कि हम कितना दूध पिला रहे हैं।
जी। जी।
कई बार क्या होता है, बच्चे थन से जाके दूध पीते हैं तो किसान को पता नहीं लगता है कि वो अच्छा सीमेंट डाल रहा है किसान, चौदह सौ रुपये का, सात सौ रुपये का, आठ सौ रुपये का, बहुत सारे सीमेंट आते हैं, महंगे सीमेंट आते हैं, पर वो दूध कितना देना वो समझ नहीं पाता है कितना हमको दूध देना चाहिए।
जी। जी जी।
तो कोशिश करे वो दूध बोतल से दे, ढाई लीटर नाप के दे, तो उसको पता लगता है कि हाँ मैंने ढाई लीटर उसको दूध पिलाया है।
जी।
और पशु का जो थन है वो भी स्वस्थ रहता है।
ये कहाँ कहाँ उप, अभी सर उपलब्ध है?
ये सर अभी पूरे भारत में हर जगह मिल जाएगा।
जी जी।
जैसे अगर बिहार की बात करें या यूपी की बात करें तो अभी अगर बिहार की बात करें तो अपने पटना में है, मनीष इंटरप्राइजेस करके एक डिस्ट्रीब्यूटर हैं जो डेयरी इक्विपमेंट्स का काम करते हैं और उनके पास आसानी से उपलब्ध है।
जी। जी। जी जी। तो चलिए, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों के साथ साझा किए सर, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद sir.
हाँ, thank you sir.